दोस्तो एक अच्छा क्रिकेट बैट हमेशा क्रिकेटर के लिए बहुत महतबुन है, रन बनाने के लिए और टीम को जीताने के लिए तो एक अच्छा cricket bet कैसे चूज किया आता है यानि एक international cricketer जो हम और आप देखते हैं टीम इंडिया में खेलते हैं टीम आस्ट्रिला में खेलते हैं बंगला देश में या फिर इंग्लेंड में खेलते हैं वोग cricket bet कैसे चूज करते हैं बताऊंगा मैं आज आपको इसके लाप पूरा इनी इसूस का depend करता है और जब आता है international cricket के बाद तब कोई भी भूल चुक allowed नहीं है तो कोई भी batsman एक cricket bet अपने इसाफ से कैसे चूज करते हैं वो उसके उपर और उसके experience से उपर depend करता है लेकिन normally जो internationally cricket player कौन-कौन से चीज़ देखता है और आपको भी अगर player हो आपको कौन-कौन सा चीज़ देखना चाहिए cricket bet खरीदने से पहले या फिर choose करने से पहले वो मैं कह देता हूँ सबसे पहले आपको ये choose करना है कि आपको किस टाइप का cricket bet चाहिए जी हाँ cricket bet दो तरीके का होता है एक होता है tennis ball खेलने के लिए और एक होता है leather ball यानि stage ball में जो खेला जाता है वो खेलने के लिए नॉर्माल जो tennis ball होता है वो सिर्फ height के हिसाफ से differentiate करता है और थोरा हलका लेने से भी हो जाता है लेकिन जो international cricketer bet choose करते हैं उसके बीचे बहुत सारी keys होता है जैसे कि पहले आता है size जी हाँ cricket का जो bet होता है वो bet होता है according to his size मतलब height cricket bet क जो size होता है वो 0 से लेकर LH ते होता है 0 मतलब 4 feet वाले बंदा वो bet use कर सकता है और LH यानि 6 feet के ऊपर जो बंदा है उसके लिए वो LH वाले bet होता है इसको लेकर बहुत discussion मुझे लगता है करना चाहिए इसको लेकर मैं अलगसा एक video बना दूंगा या फिर मैं बना चुका इसके बाद होता है type bet किस type का होता है यानि किस वूर से बना हुआ होता है obviously यह वीलो वूर से बना होगा क्योंकि international क्रिकेटर टॉप की वीलो वाला bet यूज़ करते हैं टॉप की वीलो मतलब English वीलो वीलो का जो लकरी है वो भी दो किसम का होता है एक कश्मेरी वीलो एक होता बाद है लेकिन कश्मेरी वीलो का बैट जो होता है वह comprise में easily सब जगा पर available है इसके बाद देखा जाता है weight weight के मामले ने ICC ने declare कर दिया है 1.4 kg के अंदर जो बैट है वोस बैट का weight रहना चाहिए normally 1.2 kg से 1.4 kg के बीच सब लोग का बैट रहता है जैसे कि image दोनी का बैट का पेर होता है वो पेर कितना साल पुराना है निया उलो यानि 5 से 6 साल के बीच जो बैट होता है वो बैट बहुत मजबूत होता है और वो बैट से बहुत अच्छा shot लगा जा सकता है लेकिन वो बैट टिकाव नहीं होता है यानि जादा दिन तक टिकता नहीं है लेकिन 10 से जादा साल वाला यानि 10 से जादा ग्रेंड वाला विलो बहुत देट टिकता है लेकिन उससे आप उतना अच्छा शौट यानि उतना जादा शौट नहीं लेगा सकते हैं इसके बाद आथा है पीच बहुत समय पीच का टाइप भी डिपेंड करता है बैट लेने पर जी हाँ आप अगर हाट इटिंग पीच देखेंगे या जहाँ पर बैटिंग इसली किया जा सकता है वहाँ पर तो आप वैसे ही बैट चूस करेंगे लेकिन आप जहाँ पर देखे में से वो पूरी तरह सेzogen करता है को भी एक खिलाडी को उबर अगर खिलाडी चाहता है या फिर खिलाडी का हाथ थोड़ा छोटा हो तो वह बेट का जो हैंडिल the वह छोटा भी बना सकता है या फिर बनवा सकता है और कोई अगर चाहता हैchas कि की हैंडिल थोरा पतला बनवाता है और जो ग्रिप है मल्टिपल ग्रिप लगा देते हो आपर तो वह जो सस्पेंशन है या फिर बॉल जब वहापर लगता है बैट में तो आपर जो हल्चल होता है यानि बैट पर जो धक्का लगता है वह धक्का पूरी तरह से हत में transfer नहीं ह चाहिए और हैंडल पर अगर बहुत उसको मैसिस होगा तो वह इजिली बैट इदर उदर गुमा सकता है इसके बाद होता है बैट का टो गार्ड जी हा टो गार्ड इस्तमाल किया जाता है सबसे ज़्यादा योरकर बॉल में जी हा योरकर बॉल जब पढ़ता है विकेट के साम लेते हैं उनको मिल जाता है इसली बैट नॉर्मल अगर देखा जाए तो कुकाबूरा एस जी एस ये बैट नॉर्मल लेवल का होता है और हाई लेवल के देखा जाए तो रिबॉक एमरेफ एडिडास या फिर जीम का बैट होता है तो दोस्तों आपको कहें यह से पता था कि आफे नहीं नीचे कॉमेंट सेक्शन में जड़र लिखें का दूसरों मुझे हिंते जार का दूसरों आपके मीठी मीठे कॉमेंट का